यूपी में बागपत के पाबला गाम में एक प्राचीन 1100 साल पुराना शिव मंदिर है। इस मंदिर की स्थापना ग्रामीनों द्वारा कराई गई थी। यहां एक चमतकारी पत्थर जमीन के अंदर से निकला था। जिसके बाद ग्रामीनों ने यहां पर भव्य शिव मंदिर का निर्मान कराया। यहां मंदिर में पूजा अर्चना करने वाले प्रत्येक व्यक्ति की मननत जरूर पूरी होती है। यहां देश के प्रत्येक कोने से व्यक्ति पहुँचते हैं। मंदिर कमेटी के सदस्य स्वराज सिंग ने बताया कि पाबला गाव में बाबा बैद्यनाथ पवित्र धाम 1100 साल पूर्व स्थापित हुआ था। इस गाव की स्थापना भी तभी हुई थी। यह गाव बागपत के मुख्य शहर से यहां आकर बसा था। उस समय यहां काफी जंगल हुआ करता था। जिन में एक गाव प्रति दिन जाकर खड़ी होती थी और उसका दूध निकलना प्रारंभ हो जाता था। इस मंदिर में देश के प्रतियक कोने से शिव भक्त पहुंचते हैं। शिव भक्त ग्रामीणों ने जब वहां पहुंचकर देखा तो वहां एक पत्थर जमीन से निकला था। कुछ अन्य गाव के लोगों ने उसे ले जाने का प्रयास किया लेकिन पत्थर को नहीं हिला सके। इस चमतकारी पत्थर को देखने के बाद ग्रामीणों ने यहां पर भग्वान शिव के भव्य मंदिर का निर्मान कराया। वहीं बागपत के पाबला गाम में स्थित इस मंदिर पर देश के प्रत्ये कोने से लोग पहुँचते हैं और भगवान शिव की पूजा अर्चना करते हैं। भगवान शिव की यहां आराधना करने से हर मनुकामना पूर्ण हो जाती है। ऐसे में मंदिर में दर्शन करने वाले श्रद्धालू हमेशा पहुंचते हैं